समस्कार दोस्तों, स्वागत है आप रहा हमारी चैनल पर आज हम बात करेंगे एक बहुत ही महत्वपूर्ण विशय पर मन को स्थिर कैसे करें अगर आप भी चाहते हैं कि आपका मन शांत और स्थिर रहे तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, चलिए, शुरू करते हैं ध्यान यानी मेडिटेशन मन को स्थिर करने का सबसे पुराना और प्रभावी तरीका है रोजाना सिर्फ 10-15 मिनिट का ध्यान आपके मन को शांत कर सकता है ध्यान करने के लिए एक शांत स्थान चुने आँखें बंद करें और गहरी सांसरे अपने सांसों पर ध्यान केंद्रित करें और धीरे-धीरे मन को स्थिर करने का प्रयास करें व्यायाम ने केवल आपके शरीर को स्वस्थ रखता है बलकि मन को भी स्थिर करता है रोजाना सुभह की सेर योग या कोई भी फिजिकल एक्टिविटी आपके मन को शान्त और एकागर बनाए रखेगी व्यायाम से आपके शरीर में सकारात्मक उर्जा का संचार होता है जो आपके मन को उस्थिर रखने में मदद करता है आपका आहार भी आपके मन को प्रभावित करता है स्वस्थ और जन्तुलित आहार अपनाएं जिसमें ताजी फ़ल, सब्जियान, नेट्स और पर्याप्त पानी शामिल हो कैफीन और शक्कर वाले पदार्थों से बचें क्योंकि ये आपके मन को अस्थिर कर सकते हैं अच्छी और पूरी नींद आपके मन को स्थिर रखने के लिए बहुत जरूरी है रोजाना साथ आर घंटे की नींद लें और कोशिश करें कि सोने और उठने का समय एक ही रहे अच्छी नींद से आप रमंतरों ताजा और शांत रहता है हमेशा सकारात्मक सोचें और अपने जीवन में सकारात्मकता को अपनाए नकारात्मक विचारों से दूर रहें और उन चीजों पर ध्यान केंद्रित करें जो आपको खुश और संतुष्ट करती है सकारात्मक सोच से आपका मन स्थिर और शांत तो दोस्तों ये थे कुछ आसान और प्रभावी उपाय जिनसे आप अपने मन को स्थिर कर सकते हैं अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें नीचे दीवे कमेंट सेक्षन में हमें बताएं कि आपको कौन सा उपाय सबसे अच्छा लगा अगले वीडियो में फिर मिलेंगे तब तब के लिए नमस्कार